भारतीय चित्रकला के इतिहास के मध्य युग में विकसित पहाड़ी शैली के अंतर्गत कांगड़ा शैली का विशेष स्थान है। इस शैली की संपूर्ण विश्व में अलग पहचान है। कांगड़ा चित्रकारी का उद्गम कांगड़ा से हुआ, जो कांगड़ा राजवाड़े दौर की देन है। कांगड़ा चित्रों के मुख्य केंद्र गुलेर, बसोली, चंबा, नूरपुर, बिलासपुर और कांगड़ा है। बाद में ये शैली मंडी, सुकेत, कुल्लू, अर्की, नालागढ़ और टिहरी गढ़वाल में भी पहुँच गई और अब इसे सामूहिक रूप से पहाड़ी चित्रकला के रूप में जाना जाता है। ये सत्रहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी के बीच विभिन्न शासकों द्वारा संरक्षित शैली को दर्शाता है। कला जगत को भारत की लघु चित्रकला एक अनुपम then है। जम्मू से लेकर गढ़वाल तक उत्तर पश्चिम हिमालयी पहाड़ी रियासतों की इस महान परंपरा का वर्चस्व सत्रहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी तक रहा। छोटी छोटी रियासतों, जिनमें से अधिकांश वर्तमान हिमाचल प्रदेश में पनपी है, ये चित्रकला पहाड़ी शैली के नाम से विश्व भर में विख्यात है। पहाड़ी चित्रकला के मुख्य केंद्र थे गुलेर, कांगड़ा, चंबा, मंडी, बिलासपुर और कुल्लू। कांगड़ा कलम को लघु चित्र में सबसे उत्कृष्ट माना गया है। मध्य 18वीं शताब्दी में पहाड़ी चित्रकला में एक नया मोड़ आया। चित्रकला के इस नए दौर का जन्म गुलेर कलम के रूप में हुआ। गुलेर के राजा दिलीप सिंह तथा गोवर्धन चंद और कांगड़ा के राजा संसार चंद ने इन चित्रकारों को समुचित प्रश्रय देकर प्रोत्साहित किया। गुलेर कांगड़ा शैली की शीतल वर्ण योजना और लयात्मक महीन रेखांकन विस्मयकारी है। 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में बने चित्रों में सुंदर हरे भरे भूदृश्यों, पहाड़ों, वृक्षों के झुरमुटों और सरोवरों के अंकन पर ध्यान दिया गया है। महाराजा संसार चंद ने कांगड़ा चित्र शैली को विकास के शिखर पर पहुँचाया। महाराजा का शासनकाल कांगड़ा कलम का स्वर्ण युग कहा जाता है। राजा संसार चंद ने गुलेर के कलाकारों को अपने दरबार की ओर आकर्षित किया। उनके शासनकाल में ही कवि जयदेव की संस्कृत प्रेम कविता गीत गोविंद, बिहारी की सतसई, भगवत पुराण, नलदमयंती व केशवदास रसिक प्रिया, कवि प्रिया को चित्रों में डाला गया है। लघु चित्र हस्तनिर्मित सियालकोटी कागज़ पर खनिज और वनस्पति रंगों द्वारा बनाए जाते थे। तंगरम, हरिताल, धनाफरग, लाजवत, खटिया और काजल की स्याही प्रमुख रंग होते थे। बाल से भी बारीक लयात्मक रेखांकन के लिए गिलहरी की पूंछ के बाल से बनी तुलिका का उपयोग किया जाता था। कई कई दिनों की महीन छुटाई के पश्चात रंग तैयार किए जाते थे। आज 300 वर्ष का समय गुजर जाने के बाद भी इन चित्रों में पहले जैसी ताजगी और चमक दमक है। कांगड़ा चित्रकला में नायिकाओं की विभिन्न भाव भावनाओं की कलाकार ने अत्यंत सूक्ष्मतम किंतु पूर्ण अभिव्यक्ति दी है। राजा के साथ श्री कृष्ण के श्रृंगारिक चित्र कांगड़ा कलम की एक महत्वपूर्ण निधि है। तत्कालीन शासकों के व्यक्तिगत चित्र, उनकी दिनचर्या, श्रृंगारिक लीलाओं पर आधारित लघु चित्र भी इस अवधि में बने हैं। लघु चित्रों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि कलाकार ने मनुष्य की असीमित भावनाओं को सीमित करने का सफल प्रयास किया है। ऐसा भी प्रतीत होता है कि कलाकारों ने सत्यम शिवम सुंदरम का समन्वय कर दिया है। किसी राष्ट्र की पहचान उसकी समृद्ध कला संस्कृति से होती है और कांगड़ा कलम के विकास की गति आज भी निरंतर जारी है।